हेलो गाइस, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया हो। तो जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, मैं आज के लिए लेके आया हूँ top ten job news of Indian government. ठीक है, उनमें से पहला है ये वाला, देख लीजिए, जॉब ऑफ द डे 21। ये क्या क्या डिपार्टमेंट के रिलेटेड है? Engineering, medical, other functional area. इसका क्वालिफिकेशन क्या है? क्वालिफिकेशन आप लोग देख सकते हैं, सेकेंडरी है, पोस्ट ग्रेजुएट है, सीनियर सेकेंडरी और डॉक्टरेट है। ठीक है, और क्या है, if you are preparing for the government job you should take look top five. यह पहला वाला में ही पाँच जॉब एप्लीकेशन एक साथ दिया गया है। ठीक है दोस्तों, इस पहले वाला में ही पाँच जॉब एप्लीकेशन एक साथ दिया गया है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से, Assam Rifles से, टाटा मेमोरियल सेंटर से, कर्नाटक स्टेट पुलिस से और chief medical health officer Bharatpur. ठीक है, और इसका जो एप्लीकेशन का डेट है आप देख सकते हो, जो कि फिफ्थ नंबर पर है, टाटा मेमोरियल सेंटर यानी कि शॉर्ट में TMC. इसका पोस्ट क्या क्या है? Technician, scientific assistant, other post. और क्या है इसका जो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन लिंक आप लोगों को घबराने की कोई बात नहीं है, मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप नोटिफिकेशन कहाँ से देख सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक, एप्लीकेशन का लिंक, सभी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वन बाय वन करके प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, फोर्थ नंबर क्या है? फोर्थ नंबर है NIELIT। यह साइंटिस्ट ग्रेड बी है, साइंटिस्ट ग्रेड ए है। इसका पोस्ट का Vacancy कितना है? 81 है। लास्ट डेट है ninth of July 2021 application करने के लिए। थर्ड है Assam Rifles का, Vacancy है 131, लास्ट डेट 26 जून। सेकंड में है CMOH Bharatpur का, Vacancy 180 है, लास्ट डेट है 23 जून। ठीक है, और जो आता है लास्ट में वो क्या है, कर्नाटक स्टेट पुलिस का, इसका कांस्टेबल में है 4000 है, बहुत सारा पोस्ट है। ठीक है, आप ट्राई कर सकते हो, ऑल ओवर इंडिया से एप्लीकेशन लिया जाएगा और लास्ट डेट है ट्वेल्थ जुलाई एप्लीकेशन का। तो पहला वाला कंप्लीट हुआ, अब चलते हैं सेकंड वाले में। सेकंड वाले में क्या है, PSSSB में फिशरी का है, इसमें ओपनिंग कितना है, 27 ओपनिंग है और इसका जो लास्ट डेट क्या है, 25 जून तक। 25 जून तक इसका एप्लीकेशन लिया जाएगा। ज़्यादा टाइम नहीं है आप लोगों के पास। जो लोग एप्लीकेशन अप्लाई करना चाहते हो जल्दी से अप्लाई कर दीजिए। 27 पोस्ट है फिशरी का। और क्या है इसका एलिजिबिलिटी देख लेते हैं।
देखिए ग्रेजुएट एंड अदर क्वालिफिकेशन, मतलब कि मिनिमम आप लोगों को ग्रेजुएट होना पड़ेगा और अंडर ग्रेजुएट नहीं चलेगा, ग्रेजुएट कंप्लीट चाहिए और पोस्ट ग्रेजुएट भी चलेगा, ठीक है। तो उसके बाद क्या आता है थर्ड नंबर पर, थर्ड नंबर पर आता है जम्मू एंड कश्मीर सशस्त्र सीमा बल। उसके लिए क्या है, Educational Qualification है post graduate, graduate and other qualification. Website यहाँ पे प्रोवाइड किया है J K double S B dot N I C dot in. Post क्या क्या है आप देख सकते हैं, junior scientist, junior environmental engineer, ठीक है, असिस्टेंट लॉ ऑफिसर, बहुत सारा पोस्ट है इसमें। नोटिफिकेशन का लिंक, एप्लीकेशन का लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा। डेट क्या है, Important Dates की तरफ देखते हैं। स्टार्ट डेट क्या है 20 जून और लास्ट डेट क्या है 20 जुलाई, एक महीने का टाइम दिया गया है। टोटल पोस्ट है 503, टोटल पोस्ट है 503। एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशन क्या क्या है आप देख सकते हो। जूनियर असिस्टेंट के लिए जो है उसके लिए ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। स्टेन जूनियर स्टेनोग्राफर में डिपार्टमेंट लॉ के लिए क्या है, स्टेनो की डिग्री होना चाहिए। Recognise university having minimum speed of 6535 stenographer का। एज लिमिट क्या क्या है, एज लिमिट है S C S T O B C के लिए 43 और जनरल के लिए 40 ईयर्स है। एक्स सर्विसमैन के लिए 48 ईयर्स है, ठीक है। उसके बाद जाते हैं फोर्थ नंबर पर। फोर्थ नंबर पर होता है I double F C O apprentice है ये। इसका क्वालिफिकेशन है diploma होल्डर का। लास्ट डेट क्या है 31 जुलाई। फिफ्थ नंबर पर क्या है, फिफ्थ नंबर पर है Indian government mint Kolkata recruitment. हाँ, ये वेस्ट बंगाल से रिलेटेड है जो जॉब है। इसके लिए क्वालिफिकेशन है पोस्ट ग्रेजुएट और ग्रेजुएट दोनों ही चलेगा। डेट की तरफ देख लेते हैं, लास्ट है 20 जुलाई। और एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर क्या है 600 जनरल कैंडिडेट के लिए, 200 रिजर्व कैंडिडेट के लिए। लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा। सिक्स नंबर पर क्या है, अरुणाचल प्रदेश सशस्त्र सीमा बल, ठीक है। इसका क्वालिफिकेशन आप लोगों को ग्रेजुएट होना चाहिए मिनिमम। वेबसाइट यहाँ पे दिया गया हुआ है, देखिए इसका सैलरी भी मेंशन किया हुआ है। वैसे भी ऑफिशियल जो वेबसाइट लिंक होगा उसमें सब कुछ दिया रहेगा, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। सेवन्थ नंबर पर आते हैं G S E T exam 2021, ठीक है। इसका Educational Qualification जो है वो है पोस्ट ग्रेजुएट। लास्ट डेट है 21 जुलाई। ये गुजरात स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट है।
Educational and technical qualification, इसमें सिर्फ वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जिन लोगों के पास टेक्निकल क्वालिफिकेशन का फाइनल ईयर रनिंग है मास्टर डिग्री का, वही लोग सिर्फ अप्लाई कर सकते हैं। एट नंबर पर है IBPS, Indian बैंकिंग का रिलेटेड है ये। इसमें क्या क्या पोस्ट है, पीओ है, क्लर्क है, क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट होना चाहिए। डेट देख लीजिए आप लोग, लास्ट डेट क्या होगा, 28 जून होगा। नाइन्थ नंबर पर आता है Drdo recruitment. जी हाँ दोस्तों, Drdo recruitment, इसमें diploma होल्डर चलेगा, ग्रेजुएट चलेगा। diploma होल्डर यानी कि टेक्निकल डिग्री होल्डर और ग्रेजुएट, जनरल ग्रेजुएट हो सकते हैं, साइंस ग्रेजुएट हो सकते हैं और टेक्निकल ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते हैं। Last date of submit third July है, इसका सबमिट का लास्ट डेट है थर्ड जुलाई। लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा। और फाइनली जो आता है टेंथ नंबर पर है Assam Rifles Recruitment रैली। जी हाँ, इसमें सबसे बड़ा मौका है हायर सेकेंडरी जो कैंडिडेट कैंडिडेट है उसके लिए। हायर सेकेंडरी देख लीजिए, secondary, higher secondary and other qualification, graduation भी चलेगा, अंडर ग्रेजुएट भी चलेगा। तो ये जो टॉप टेन जॉब न्यूज़ है मैं आपको दिखा दिया, और इसका जो लिंक है सभी डिस्क्रिप्शन में वन बाय वन नंबरिंग करके आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। तो विदाउट एनी फर्दर डिले जल्दी से आप लोग अप्लाई कर दीजिए। Thank you, tata, bye bye, thanks for watching guys.